हाय एवरीवन, मेरा नाम है Seep Pahuja and I am a biology educator in NEET UG category and आज मैं आपके सामने बात करने वाली हूँ दो मेजर Changes की जो कि न्यू ncert में हिडन है, जिस पर हो सकता है बच्चा फोकस ना करे, बिकॉज मैं जानती हूँ बहुत सारे बच्चों के पास ना ओल्ड ncert है। So what they are doing कि दो जो चैप्टर्स ओवरलैप कर रहे हैं, जो आ रहे हैं, वो बच्चे उस ओल्ड ncert में से पढ़ रहे पढ़ रहे हैं क्योंकि new ncert नहीं है and they do not bother to read the same chapter again from online ncert। लेकिन बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आज दो Changes हैं जो new ncert में है, तो उसको बहुत ध्यान से देखिएगा। अगर आपको पहले से पता थे वेल एंड गुड, अगर आपको ये नहीं पता थे तो प्लीज इस वीडियो को सेव कर लो, पूरा देखना, छोटा सा वीडियो बनाऊंगी एंड मैं इसको एक्सप्लेन भी करूंगी आज। दूसरी चीज, आपके कोई भी फ्रेंड्स हो, स्कूल के, कोचिंग के, व्हाट्सएप के, टेलीग्राम के, उन सबको ये वीडियो जरूर शेयर करना सो that वो इस चीज में मिस्टेक ना करें। आप जानते हैं हमें स्ट्रिक्टली एनटीए का सिलेबस फॉलो करना है जो कि अक्टूबर में आया था। बहुत सारी कंट्रोवर्सी भी थी कि क्या करना है क्या नहीं करना, फिर उस कंट्रोवर्सी को उन्होंने ठीक किया कि यार आपको न्यू ncert और न्यू एनएमसी वाला सिलेबस ही करना है। फिर उन्होंने ये भी बोला कि मैं दो तीन टॉपिक्स बता रहा हूँ जो कि ओल्ड ncert के, वो भी पढ़ लेना, जैसे कि कॉकरोच है, पी ब्लॉक है, वो भी पढ़ लेना। ठीक है जी, हमने मान लिया। अब दो चैप्टर्स ऐसे हैं जिसमें न्यू ncert में चेंज आ गया, तो अगर आप ओल्ड ncert से वो चैप्टर पढ़ रहे थे तो ये चीजें कुछ ऐड कर लीजिएगा, अपडेट कर लीजिएगा। पहला जो चैप्टर है वो है अपना एप्लीकेशंस ऑफ बायोटेक। अब एप्लीकेशंस ऑफ बायोटेक ये मैं न्यू ncert लेकर आई हूँ। इसमें बेटा जी सबसे बड़ा चेंज है, इसमें जब आप जाएंगे इसके सेकंड पेज पे, आप इसके सेकंड पेज में बेटा जी एडिशन देखेंगे strategies of enhancement in food production. आप जानते हैं स्ट्रैटेजीज वाला chapter new ncert and new syllabus में से कट हो चुका है, लेकिन बेटा स्ट्रैटेजीज ऑफ वाले चैप्टर में से दो टॉपिक उठाकर इन्होंने बायोटेक की एप्लीकेशंस में डाल दिए हैं। पहला टॉपिक है टिश्यू कल्चर, दूसरा जो टॉपिक है बेटा जी वो कौन सा है, सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन। अगर आप ओल्ड ncert फॉलो करते हैं तो आप टिश्यू कल्चर वाला टॉपिक पेज 177 से जरूर पढ़ें। पेज 177 ओल्ड ncert स्ट्रैटेजीज वाले चैप्टर में से टिश्यू कल्चर जरूर पढ़े, सेम लिखा हुआ है, कुछ इसमें चेंज नहीं है। टिश्यू कल्चर जरूर पढ़े एंड सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन जरूर पढ़ लें, ये मिस आउट हो सकता है। थिंकिंग की स्ट्रैटेजीज का चैप्टर नहीं है तो टिश्यू कल्चर पे सवाल नहीं आएगा। टिश्यू कल्चर और सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन पे डेफिनेटली सवाल आ चुके हैं क्योंकि ये न्यू ncert में मौजूद है। Please keep this thing in mind, इसको सामने लिख लो। कई बार हमारा, हम इतने ज्यादा व्यस्त हो जाते हैं ncert को पढ़ने में एंड हमारे हाथ में ओल्ड ncert होती है, हम उसके ओवरलैपिंग चैप्टर वहीं से पढ़ रहे होते हैं एंड हमें ध्यान नहीं रहता कि ये वाला पोर्शन मुझे स्ट्रैटेजीज में से जाकर पढ़ना है। तो प्लीज अपने स्टडी टेबल के सामने एक स्टिकी नोट लगा लीजिए कि टिश्यू कल्चर पेज 177 ओल्ड ncert से एंड सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन अपने को पढ़ना है। और अगर आपके पास new ncert है तो, तो फिर कोई पॉइंट ही नहीं है, आपके पास ये वाला मटेरियल आपने देख लिया होगा, नहीं देखा तो प्लीज इसको फोकस करिए। सेकेंड जो चेंज आता है वो आता है चैप्टर रेस्पिरेशन इन प्लांट्स में। <clears throat> रेस्पिरेशन इन प्लांट्स के अगर आप लास्ट पेज पे जाएंगे, ये मैं न्यू ncert दिखा रही हूँ।
लास्ट पेज पे जाएंगे, केमी ऑस्मोसिस सिंथेसिस वाले। यस, ये न्यू ncert का पेज नंबर 161 है। अगर आप इस पेज पे जाएंगे तो यहां इन्होंने कर दी है कंट्रोवर्सी। <clears throat> पहले की ncert में बताती हूँ क्या था। पहले की ncert कहती थी कि जब दो प्रोटॉन बाहर जाएंगे तो मेरे पास एक एटीपी बनेगा। इसका डायग्राम भी यही कहता था, ये देखो डायग्राम आज भी यही कहता है, दो प्रोटॉन जाएंगे तो एक एटीपी बनेगा। और इसका टेक्स्ट भी ये कहता था कि दो प्रोटॉन जाएंगे तो एक एटीपी बनेगा। लेकिन न्यू ncert में ये चेंज आ गया है, इन्होंने ठीक कर दिया, एक्चुअली में ठीक है, ठीक कर दिया है टेक्स्ट में सिर्फ कि भाई दो नहीं, दो नहीं, फोर प्रोटॉन जाएंगे, फोर प्रोटॉन जब पंप होंगे तो क्या बनेगा, एक एटीपी बनेगा। अब कंट्रोवर्सी आ गई है डायग्राम और टेक्स्ट में। डायग्राम में ये पुरानी बात कर रहे हैं, टेक्स्ट में लेकिन इन्होंने अपडेट कर दिया what we have to follow. तो मैंने आपके लिए टेबल बना दी है कि दोनों केसेस में क्या रिजल्ट्स बनेंगे। Have a look at this. ये सारा टेबल मैं अपने टेलीग्राम Seep Pahuja biology ऑफिशियल पर शेयर कर दूंगी, वहां से जाकर देख लेना एंड इसको फॉलो जरूर करिए। देखिए पहले मैं आपको बताती हूँ ओल्ड ncert क्या कहती थी। ओल्ड ncert कहती थी इस डायग्राम में, आप पहले इस डायग्राम को देखिए, इस डायग्राम में कोई चेंज नहीं आया। ओल्ड ncert कहती थी यार जो एनएडीएच है वो 10 प्रोटॉन को क्या करता है, पंप करता है। तो मैंने यही लिखा है, ओल्ड ncert बेटा जी क्या कहती थी कि एनएडीएच 10 प्रोटॉन को पंप करता है एंड, uh, FADH2 किसको करता है, 6 प्रोटॉन को पंप करता है। और उसका अगले पेज का डायग्राम और टेक्स्ट कहता था कि दो प्रोटॉन से एक एटीपी बनता है। बोथ डायग्राम एंड टेक्स्ट में ऐसा था। अब फिर हम जानते हैं कि उससे पीछे वाले पेज पे old and new ncert both में क्या लिखा हुआ है, एक NADH2 3 ATP release करता है, 3 एटीपी बनाने में सक्षम है, और एक FADH2 2 ATP। तो इसके अकॉर्डिंग और इसके अकॉर्डिंग हम लोग आपको जनरली ये लिखवाते थे कि NADH2, एक NADH2 6 प्रोटॉन पंप करेगा, एक FADH2 4 प्रोटॉन पंप करेगा। आपने ऑफलाइन कोचिंग में करते हैं या फिर ऑनलाइन कोचिंग में करते हैं, आपने ये नंबर भी कहीं ना कहीं जरूर सुना होगा। हम 10 की जगह 6 लिखते थे, 6 की जगह 4 लिखते थे, क्योंकि बाकी सारी चीजें, बाकी सारी चीजें इसी डेटा को सपोर्ट करती थी, जो कि हालांकि इतना करेक्ट डेटा नहीं है बट फिर भी हम करते थे। अब क्या हुआ, न्यू ncert में ये टेबल तो ठीक है, न्यू ncert में बेटा जी ये टेबल आज भी ठीक है, ठीक है। अब क्या किया इसने, अपनी थ्योरी में चेंज कर दिया। ये देखो मैंने सब मेंशन किया कि किसने कहाँ चेंज किया। थ्योरी में मेंशन कर दिया कि 4 प्रोटॉन से क्या बनता है, एक एटीपी बनता है। लेकिन, लेकिन बेटा जी डायग्राम अभी भी पुराना है, यानी कि न्यू ncert में दो चीजें अब ठीक चीज को सपोर्ट कर रही हैं। दो चीजें कौन सी हैं, एक तो बेटा जी ये चीज इसने करेक्ट लिख दी है, दूसरा बेटा थ्योरी में इसने ठीक सपोर्ट कर दिया है। तो अगर मैं इस डेटा को सपोर्ट करूं तो इसके अकॉर्डिंग बेटा जी एक NADH2 कितने एटीपी बनाएगा? तीन नहीं बटाए, बनाएगा, 2.5 बनाएगा। एक FADH2 कितने बनाएगा? 1.5 एटीपी बनाएगा। मैंने यहाँ कैलकुलेट करके भी आपको दिखा दिया है, जो कि टेक्निकली करेक्ट है। जब आप आगे और लाइफ साइंसेज में जाकर बॉटनी को और डिटेल में पढ़ते हैं, जेआरएफ की तैयारी करते हैं, तो यही पढ़ाया जाता है कि ढाई एटीपी और 1.5 एटीपी ही बनेंगे। मैं इस, इस डिस्कशन को यहाँ पर इसीलिए लेकर आई हूँ, पहले इसीलिए नहीं लेकर आए थे क्योंकि इस डायग्राम को छोड़ के बाकी सारा डायग्राम इसी चीज को सपोर्ट करता था, टेक्स्ट भी इसी चीज को सपोर्ट करता है। लेकिन आज मेरे पास करेक्ट के सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट, करेक्ट कॉन्सेप्ट के सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट दो आ गए हैं। पहला ये तो सपोर्ट कर ही रहा था, अब ये चीज भी सपोर्ट कर रही है। तो इसके अकॉर्डिंग एक NADH2 2.5 ATP, एक FADH2 1.5 ATP, और जब हम टोटल कैलकुलेट करने जाएंगे ओल्ड ncert के अकॉर्डिंग हम लोग कहते थे कि टोटल एटीपी कितने बनेंगे, 38, अगर हम थ्री और थ्री और बेटा जी टू लेंगे। new ncert के अकॉर्डिंग अगर मैं ढाई और डेढ़ लेके चलूंगी तो टोटल एटीपी कितने बन जाएंगे, 32 एटीपीज यहां पर बन जाएंगे। अब सवाल आता है मैम ठीक है हमें कंट्रोवर्सी तो समझ आ गई है कि इन्होंने टेक्स्ट में चेंज कर दिया है और मेरा टेक्स्ट जो है, मेरा टेक्स्ट जो है वो डायग्राम से मेल नहीं खा रहा है। So what to do now, which one to follow. देखिए मैं इसके लिए सपोर्ट लूंगी NEET 2023 के पेपर में। NEET 2023 में भी एक क्वेश्चन आया था ह्यूमन रिप्रोडक्शन का स्पर्मियोजेनेसिस पे, वहां पर एनटीए ने कॉन्सेप्ट को सही ठहराया था, ncert को गलत ठहरा दिया था। कॉन्सेप्ट वाज राइट, यानी कि वैसे तो चॉइस आएगी नहीं, there are very least chances कि ऐसे कंट्रोवर्शियल चीज में चॉइस आ जाए, बट अगर चॉइस आएगी तो हम कॉन्सेप्ट को ठीक मानेंगे एंड कॉन्सेप्ट मेरा यही वाला ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग ढाई और डेढ़ ही बनता है। Concept wise this is the right one, क्योंकि इस बार इन्होंने कॉन्सेप्ट को ठीक माना था। बाकी अगेन अगर ऐसा हुआ कॉन्सेप्ट को ठीक माना गया, again people will, um, you know, uh, go and challenge the answer की, चैलेंज करेंगे तो हो सकता है दोनों को ग्रेस नंबर मिल जाए and there, there may be a chance कि ऐसा क्वेश्चन आए ना, बट आपकी नॉलेज में ये चीज होना चाहिए that the text has been updated. अब टेक्स्ट और डायग्राम दोनों टू हाइड्रोजन आयन नहीं बोल रहे हैं, टेक्स्ट डायग्राम बोलता है दो प्रोटॉन से एक एटीपी, टेक्स्ट बोलता है फोर प्रोटॉन से एक ATP. Am I clear? Am I clear? जब आप इसको बहुत ध्यान से देखेंगे इस वाले को तो आपको सारी बातें एब्सोल्युटली क्लियर होंगी। अब मैंने भी पहले पुरानी ncert के अकॉर्डिंग ही कराया, अगर आप मेरे पुराने लेक्चर्स देखेंगे आपको भी यही डेटा मिलेगा कि हम थ्री एटीपी और टू एटीपी की बात करते थे, एक NADH2 थ्री एटीपी, दूसरा एक FADH2 टू एटीपी। वो ओल्ड कॉन्सेप्ट था, उसी को सही माना जा रहा था क्योंकि हर लाइन हर डायग्राम ncert के एक डायग्राम को छोड़ के बाकी सारे उसको सपोर्ट कर रहे थे एंड उसी के अकॉर्डिंग क्वेश्चन ठीक बैठ रहे थे। बट अब वो धीरे धीरे कॉन्सेप्ट्स को ठीक कर रहे हैं and there are high chances जब अगला अपडेट आएगा ncert में तो वो इस डायग्राम को भी अपडेट कर देंगे। अगर उन्होंने ये डायग्राम अपडेट कर दिया तो उनको ये जो पीछे लिखा हुआ टेक्स्ट है ये जो पीछे लिखा हुआ टेक्स्ट है बेटा जी, इस टेक्स्ट को भी अपडेट करके बिल्कुल करेक्ट इंफॉर्मेशन ढाई और डेढ़ वाली पे आ जाना पड़ेगा, लेकिन अभी नहीं आए तो this is still grey area. Grey area में मैंने आपको बता दिया कॉन्सेप्ट वाइज क्या ठीक है। ठीक है जी, तो आई होप आप सबको बेटा जी ये दोनों चीजें हमेशा याद रहेंगी कि ये दो बड़े Changes आपको new NCERT में थोड़ा सा ध्यान से करने हैं। और मुझे लगता है since tissue culture somatic hybridization has been added, तो ये क्वेश्चन आपके इस यहाँ से एक क्वेश्चन बनने के चांसेस तो डेफिनेटली बनता है। अब मैम समय बहुत कम रह गया है, हम तैयारी कहाँ से करें? तैयारी के लिए बेटा जी अब आपको एक ऐसी जगह की जरूरत है जहां पर पिन पॉइंट करके आपको इस अपडेटेड वर्जन में पढ़ाया जाए। अगर अभी मैं, मैं पुराने धर्रे से तरा-, कराती रहूंगी, आउट ऑफ ncert बहुत ज्यादा जाऊंगी, ये सब चीजों को मद्देनजर नहीं रखूंगी, प्रैक्टिस कम करोगे तो बात नहीं बनेगी। यानी कि now you need an updated crash course, and ये बेटा जी क्रैश कोर्स हमने स्टार्ट कर दिया है। आप इस क्रैश कोर्स में अभी भी जुड़ सकते हैं, सिर्फ एक हफ्ता हुआ है इसको चालू हुए। This is all star crash course, one of the best crash course बेटा जी। बाईस जनवरी को शुरू हुआ है, जिसके पहले दो दिन तो सिर्फ ओरिएंटेशन में गए थे, यानी कि वन वीक हुआ है, ज्यादा सिलेबस नहीं हुआ है। आप आज भी इसको ज्वाइन कर सकते हैं। मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए कोड क्या लगाना है, सीप लाइव। इसका लिंक बेटा मैं डिस्क, अम, कमेंट्स में पिन कर रही हूँ और डिस्क्रिप्शन में डाल दे रही हूँ। दूसरा, अगर बेटा जी आप ये क्रैश कोर्स नहीं खरीद सकते हैं किसी वजह से, आप ऑलरेडी किसी जगह पर एनरोल्ड हैं या फिर आप यूट्यूब से पढ़ाई करते हैं, तो एक चीज तो बेटा मस्ट है जो आपको लेनी ही चाहिए, that is all star test series for NEET UG. अब इसका क्या मतलब है, क्रैश कोर्स में बेटा हमने बहुत सारे टेस्ट ऐड किए हैं, ये सारे टेस्ट का सीक्वेंस आप बाय आउट कर सकते हैं। ये जो आपको सारे टेस्ट मिलने वाले हैं, these test are at the price, price of triple nine. इस पर भी आपको ऑफ मिलेगा। कोड क्या लगाना है, सीप लाइफ। ठीक है, link is pinned over here. देखिए बेटा, अब विजयी वो नहीं है जिसको सिलेबस बहुत ज्यादा आता है, थ्योरी जिसकी बहुत स्ट्रांग है। विजयी वो है बेटा, विजयी वो है बेटा जो बच्चा पेपर अटेम्प्टेशन बहुत प्रॉपर करता है, जिसको पेपर की स्पीड बहुत अच्छी है, जो प्रेशर से घबराता नहीं है, जो ऐसे एनवायरनमेंट में ऑलरेडी सिमुलेटेड एनवायरनमेंट बोलते हैं इसको, सिमुलेटेड एनवायरनमेंट में ऑलरेडी इतनी प्रैक्टिस कर चुका है। जैसे कि जब हजारों बच्चे पेपर दे रहे होते हैं तो एक माइंडसेट अलग होता है, तब आपके चीजें भूलने के चांसेस ज्यादा होते हैं, सिली मिस्टेक करने के चांसेस ज्यादा होते हैं। लेकिन अगर आप वैसे सिमुलेटेड एनवायरनमेंट में बारी-बारी बैठेंगे तो आप पेपर में आपको कम प्रेशर, कम एंग्जाइटी, कम डर फील होगा। तो इसी चीज को फील करने के लिए बेटा आपको एक टेस्ट सीरीज डेफिनेटली ले लेनी चाहिए। इस टेस्ट सीरीज में टोटल आपको five part syllabus test and six full syllabus test मिलने वाले हैं। और ये टेस्ट सीरीज शुरू हो रही है संडे से, फरवरी फोर्थ से। One of the best quality questions following new NCERT आपको मिलने वाले हैं एंड मौका मिलेगा सारे क्रैश कोर्सियन से कंपीट करने का। एंड जब हेल्दी कंपटीशन होता है तभी बेटा जी माइंड प्रिपेयर होता है चौबीस लाख बच्चों से कंपीट करने का। अब बेटा डर डर के अब खत्म करो कि हम टेस्ट नहीं देते क्योंकि हमें डीमोटिवेशन होता है, अब कोई मतलब नहीं है। टेस्ट देना बहुत जरूरी है, नहीं तो बेटा फिर पेपर के बाद बिना सिलेक्शन के डीमोटिवेशन और अच्छे लेवल का होगा। And which I hope You do not want that. तो इसको जरूर कंसिडर कीजिएगा। कोड क्या लगाना है आपको, सीप लाइव, एंड मैं इसका भी लिंक कमेंट बॉक्स में एंड डिस्क्रिप्शन में पिन कर रही हूँ। बाकी बेटा वीडियो अच्छा लगा तो जरूर लाइक करें, अगर आपको पता था पहले से तो भी लाइक करें, नहीं पता था तो भी करें, एंड कमेंट जरूर करके जाएं what do you think about this. And thank you so much from my side, take care.